राधे राधे, मैं Acharya Himanshu Upmanyu प्राय की भांति लेकर उपस्थित हूं आपका दैनिक राशिफल का कार्यक्रम कालचक्र, जहां आप मुझसे जुड़ते हैं, मिलते हैं Capital TV के माध्यम से और जानते समझते हैं अपने आने वाले दिन में घटित होने वाली घटनाओं के विषय में, कैसा बीतेगा आपका दिन, ये सब कुछ आपको हमारे कार्यक्रम में जानने को मिलता है। और साथ ही सनातन धर्म से जुड़ा हुआ क्या महत्वपूर्ण दिन है आने वाला, यह भी आपको जानने को मिलता है। तो आइए आरंभ करते हैं। आज दिनांक है 24 February, दिन है शुक्रवार का, फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है जो कि चार सत्तावन रात्रि काल तक रहने वाली है और रेवती नक्षत्र जो कि सात बजकर चौवन मिनट प्रातः काल तक रहने वाला है। उसके पश्चात अश्विनी नक्षत्र का आरंभ हो जाएगा। भगवान चंद्रमा भी सात चौवन से मीन राशि को छोड़ करके मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। अब बात कर लेते हैं आज के राहु काल की। तो आज के राहु काल का समय है दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक और गुलिक काल का समय है तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक। और आज के दिन जो अभिजित मुहूर्त है, जो हमारा शुभ मुहूर्त है, वह रहने वाला है ग्यारह उनसठ से लेकर बारह पैंतालीस तक मध्याह्न काल में। तो यह था हमारा आज के दिन का शुभ अशुभ मुहूर्त। अब जान लेते हैं आज खास क्या है। तो आज के दिन से पचक समाप्त हो जाएंगे। पचक पांच नक्षत्र जो कि आरंभ हो जाते हैं आज के दिन, वह समाप्त हो जाएंगे सात बजकर चौवन मिनट प्रातः काल से। आज साथ ही है सर्वार्थ सिद्धि योग, परंतु यह योग उतना फलीभूत नहीं होगा। उसका कारण यह है कि आज के दिन मृत्यु बाण भी रहने वाला है, तो इस कारण से आज का सर्वार्थ सिद्धि योग उतना फलीभूत होता हुआ नहीं दिखाई देता। आइए बात कर लेते हैं आपके राशिफल के विषय में। कैसा रहेगा आपका आने वाला दिन, जीवन में क्या करेंगे तो सफलता मिलेगी और क्या करने पर समस्याएं खड़ी हो जाएंगी। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। हमारे मेष राशि के जो जातक हैं, आज के दिन कुछ समस्याओं के बीच आप फंसते हुए मुझे दिखते हैं, जैसे कि आपके पाचन तंत्र में उत्पन्न हो रही कोई समस्या आपके जीवन में बाधा बन सकती है आज के दिन, जिसके कारण आप किसी ऐसी परिस्थिति में फंस जाएंगे जिससे निकलना थोड़ा सा कठिन होगा। भाग्य जरूर आज के दिन आपका साथ देगा, लेकिन भाग्य भी कब तक साथ देगा? अगर आप अपनी दैनिक दिनचर्या पर नियंत्रण नहीं रखते हैं तो निश्चित ही भाग्य आपका साथ नहीं देगा, क्योंकि भाग्य भी सदैव कर्मठ पुरुषों का साथ देता है, जो कर्मठ व्यक्ति होता है। अगर आपने अपनी कर्मठता छोड़ दी है तो आपके लिए भाग्य उतना लाभदायी नहीं होगा। आइए अगली राशि वृषभ की ओर बढ़ चलते हैं। वृषभ राशि के हमारे जो जातक हैं, आज के दिन धन के लेन देन में आपकी राशि के जातक व्यस्त रहने वाले हैं। धन थोड़ा सा आएगा और थोड़ा सा जाएगा भी, परंतु पारिवारिक सुख आज के दिन आपकी राशि के जातकों के लिए बड़ी प्राप्ति होगी, बड़ी फलेध्या होगी। तो निश्चित ही आपको उसका आनंद लेना चाहिए अपने परिवार के साथ समय व्यतीत करते हुए। अगली राशि चलते हैं मिथुन की ओर। मिथुन राशि के जातक आर्थिक तौर पर जहां एक और आज के दिन आप फंसते हुए मुझे दिखाई देते हैं अपने व्यापार रोजगार में, आर्थिक पहलू आज के दिन आपके जीवन का कमजोर मुझे जान पड़ता है। साथ ही मन में कोई शोक उत्पन्न हो सकता है, कोई ऐसा कष्ट जो आपके द्वारा पहले समय की गई गलती के कारण उत्पन्न होगा, परंतु मन में प्रसन्नता भी होगी। प्रसन्नता पाने के लिए आपको अपने मित्रों की ओर जाना होगा, क्योंकि आज के दिन आपको प्रसन्नता और कोई नहीं, आपके मित्र ही दे पाएंगे। विशेषकर अगर आपके कोई बड़े भाई हैं तो उनकी ओर आप जा सकते हैं। अगली राशि कर्क की ओर बढ़ चलते हैं। कर्क राशि के हमारे जातक आज के दिन उन्हें अपनों से सावधान रहना चाहिए, क्योंकि उनके अपने ही उनके जीवन की व्याधि है और उन्हीं के कारण आज के दिन आप कहीं फंस सकते हैं। परंतु आपका व्यापार रोजगार अच्छा चलेगा, सावधानी रखिए, धन लाभ भी हो जाएगा। अगली राशि सिंह की ओर चलते हैं। सिंह राशि के हमारे जो जातक हैं, शारीरिक समस्या आज के दिन आपकी राशि के जातकों को जीवन में पीछे ले जा सकती है, लेकिन इस शारीरिक समस्या के इतर भी आपके लिए आज के दिन बहुत कुछ है। जैसे कि आज के दिन आपका रोजगार आगे बढ़ेगा और आपकी आर्थिक क्षमता भी आज के दिन विकास की ओर अग्रसर होगी, जिसके कारण आपकी राशि के जातक थोड़ा सा बेहतर महसूस कर पाएंगे। धन लाभ पर्याप्त मात्रा में होने वाला है, तो सावधान रहें और अपने समय का इंतजार करें। अगली राशि कन्या की ओर चलते हैं। कन्या राशि के जातकों को आज के दिन थोड़ा सावधान रहना होगा, क्योंकि चीजें बहुत उनके विपरीत हैं। एक तो आज के दिन धन का नुकसान होगा और ऊपर से आपके जो शत्रु हैं वह आज के दिन आपके विरुद्ध कोई षड्यंत्र रच सकते हैं, जिसके कारण आपकी राशि के जातक समस्या में फंस जाएंगे और किसी दुर्घटना का शिकार भी हो सकते हैं। विशेषकर आज के दिन कन्या राशि के जातकों के लिए सलाह यह कोई उतावलापन ना लाए अपने किसी काम में, अन्यथा समस्या बड़ी हो सकती है। अगली राशि तुला की ओर चलते हैं। तुला राशि के हमारे जो जातक हैं, आज के दिन उनके लिए चीजें थोड़ी सी विषम और थोड़ी सी सम है। विषमता यह है कि आज के दिन उनकी शारीरिक परिस्थिति उन्हें नुकसान पहुंचाने वाली है और डरा कर रखेगी। आज उनकी शारीरिक परिस्थिति उन्हें बार बार इस बात का डर मन में जगेगा कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरे साथ कोई बड़ी समस्या उत्पन्न हो जाए। इसी कारण वह अपना आर्थिक तौर पर कोई बड़ा नुकसान भी कर सकते हैं। हाँ, अगर आप अपनों के साथ जुड़कर रहेंगे, विशेषकर आपका जीवन साथी या जिससे आप प्रेम करते हैं उस व्यक्ति के साथ अगर आप जुड़कर रहेंगे तो आपका आज का दिन सुखमय हो जाएगा, अन्यथा व्याधियां तो आज बहुत हैं। अगली राशि वृश्चिक की ओर चलते हैं। वृश्चिक राशि के हमारे जो जातक हैं, आज के दिन आपके लिए कष्ट के कारण, शारीरिक पीड़ा के कारण वैराग्य की ओर में आकर्षण जग सकता है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि शारीरिक समस्या कभी सुधरेगी और कभी बिगड़ेगी। बड़ी विचित्र परिस्थिति होती है, जब लगे मैं ठीक हूं और अगले ही पल लगे अरे भाई ये तो समस्या है मेरे शरीर में। बड़ी विचित्र परिस्थिति होती है। आज के दिन आपकी राशि के जातक उसी में फंसे रहेंगे। व्यापार रोजगार भी आपका प्रभावित होगा। सामान्य जीवन अगर जीने का प्रयास करेंगे तो बेहतर परिस्थितियां होंगी। अगली राशि धनु की ओर चलते हैं। धनु राशि के हमारे जो जातक हैं, शारीरिक अगर समस्याओं को छोड़ दिया जाए, छोड़ने का तरीका भी आपको समझना होगा, छोड़ ऐसे थोड़े ना दिया जाए, छोड़ किस प्रकार से दिया जाए, अपनी दैनिक दिनचर्या पर नियंत्रण रखते हुए उन्हें छोड़ दिया जाए, तो निश्चित ही आपकी राशि के जातकों को आज के दिन आर्थिक लाभ होगा और साथ ही सामाजिक सम्मान की भी प्राप्ति होगी। चीजें आपके पक्ष में रहेंगी, व्यापार रोजगार आपका अच्छा कटेगा। अगली राशि मकर की ओर चलते हैं। मकर राशि के जातक जो हैं, आज के दिन विशेषकर मन का डर उनकी सभी समस्याओं को आरंभ करने वाला होगा, इसी से आपकी समस्याएं आरंभ होंगी। और इसके अतिरिक्त जो मुझे दूसरी व्याधि दिखती है वो ये है कि कोई ऐसा समाचार आज के दिन आपकी राशि के जातक पा सकते हैं जिससे मन थोड़ा सा उदास हो जाएगा। व्यापार रोजगार आपका सामान्य से थोड़ा कमजोर चलेगा। आर्थिक लाभ को लेकर के सामान्य दिन है आज के आज का आपके लिए। अगली राशि कुंभ की ओर बढ़ चलते हैं। कुंभ राशि के हमारे जो जातक हैं, आज के दिन सामाजिक प्रतिष्ठा आपकी राशि के जातकों को प्राप्त होगी। लेकिन जब कहा गया है तुलसीदास जी द्वारा रामचरितमानस में, प्रभुता पाई काहि मदनाही, जब प्रभुता मिलने लग जाए तो मद किसे नहीं होता। आज के दिन आपकी राशि के जातकों को भी मद घेर सकता है और इसी के कारण आप अपने जीवन में अपने हाथों से दूसरी व्याधि जोड़ सकते हैं, अधर्म और पाप की ओर जाकर के। तो बचे इस चीज से आज के दिन आप। अगली राशि, अंतिम राशि हमारी मीन, उसके विषय में बात कर लेते हैं। मीन राशि के हमारे जो जातक हैं, आज के दिन पीड़ा, दर्द का जो डर है वो आपके चेहरे पर दिखेगा। इतना दर्द आज के दिन आपकी राशि के जातकों को सहना पड़ सकता है। साथ ही आर्थिक तौर पर भी आज के दिन आप अपने जीवन में पिछड़ सकते हैं। उसका विशेष कारण होगा आपके व्यापार का आज के दिन प्रभावित हो जाना, आपके कार्य क्षेत्र का प्रभावित हो जाना। ऑफिस में भी आज का दिन आप मुझे सामान्य व्यतीत करते हुए नहीं दिखाई देते हैं। विशेषकर अगर आज का दिन किसी के लिए बेहतर है तो विद्यार्थियों के लिए बेहतर है, जो मीन राशि के विद्यार्थी हैं उनके लिए चीजें आज के दिन ठीक घटित होगी। तो हमारा यह था आज का राशिफल। आइए अब जान लेते हैं आज के महा उपाय के बारे में। तो आज के दिन का महा उपाय यह है कि भगवती महालक्ष्मी के चरणों में जाकर के कमल गट्टे ग्यारह बार समर्पित करें, ओम ह्रीम महालक्ष्मी नमः कह करके। निश्चित ही भगवती लक्ष्मी आपके जीवन की दरिद्रता को हरेंगी और आपका कल्याण भी करेंगी। जय श्री राधे, जय श्री श्याम। अगर आप हमारे कार्यक्रम को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पुनः इसी समय इसी स्थान पर आप सभी से दोबारा भेंट होगी। राधे राधे।